Good morning all of you. देखिएगा स्टूडेंट्स, यहाँ पे अगर बात करें अपन क्वेश्चन नंबर नाइन की बात करते हैं। The ratio of slant height and the radius of a cone is seven ratio four. If its lateral surface area is seven ninety two centimetre square then find its radius. देखिए स्टूडेंट्स, अपन ने कल ये पीडीएफ सेंड की थी, तो आप लोग इस पीडीएफ का आज मैं इस पीडीएफ को समझा रहा हूँ, आप लोग कॉपी में काम कर लिया होगा। एक और देखिएगा, आप लोगों के जिसके पास बुक है मैथ्स की, वो क्वेश्चन नंबर नोट करने की जरूरत नहीं है, क्वेश्चन नंबर क्वेश्चन नोट करने की जरूरत नहीं है, क्वेश्चन नंबर डालिए उसका solution, question number nine solution, question number ten solution, ऐसे आपको क्वेश्चन नंबर लिखने की जरूरत, क्वेश्चन लिखने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपके पास बुक है, बुक नहीं है तो आप सोल्व कर सकते हैं, आप क्वेश्चन लिख सकते हैं। बुक है तो आप क्वेश्चन लिखने की ज़रूरत नहीं है। क्वेश्चन नंबर नाइन का solution, let slant height of cone L equal to seven x. देखिए रेशियो दिया हुआ था, क्या दिया हुआ था? रेशियो। रेशियो दिया हुआ है। रेशियो को अगर अपन किसी वेरिएबल से मल्टीप्लाई करते, जैसे सेवन रेशियो फोर है, रेशियो दिया हुआ seven ratio four, let slant height of cone, अगर रेशियो को किसी वेरिएबल से मल्टीप्लाई करते उसकी वैल्यू आती है, तो स्लैंट हाइट ऑफ कोन कितना आ जाएगा? Seven x. Slant height of cone कितना आ जाएगा? सेवन एक्स, ठीक है। रेडियस कितनी आ जाएगी? Four x. रेडियस कितनी आ जाएगी? Four x. अब देखिएगा lateral surface area of cone seven ninety two centimetre square दिया हुआ है। लेटरल सरफेस एरिया का मीनिंग क्या हुआ? Curved surface area, curved surface area. देखिए आपको रेशियो गिवन था स्लैंट हाइट का और रेडियस का सेवन रेशियो फोर। अगर रेशियो को किसी वेरिएबल से मल्टीप्लाई करते हैं, जैसे एक्स से मल्टीप्लाई कर दिया, इसको भी एक्स से, तो ये तो लेट उसकी स्लैंट हाइट की वैल्यू आएगी, ये रेडियस की वैल्यू आएगी। तो यहाँ पे सेवन एक्स और फोर एक्स तो मैंने लेट किया है। Lateral surface area of cone seven ninety two centimetre square. Lateral surface area का मतलब कर्व सरफेस एरिया होता है, वो कितना होता है? Pi R L equal to seven ninety two. Pi की वैल्यू ट्वेंटी टू अपॉन पाई की value twenty two upon seven, R की वैल्यू फोर एक्स, आर की वैल्यू फोर एक्स, एल की वैल्यू सेवन एक्स, आर की वैल्यू फोर एक्स, एल की value seven x equal to seven ninety two. Seven जाएगा उधर, देखिए सेवन सेवन से कटेगा, सॉरी सेवन सेवन से कटेगा तो कितना बचेगा? Twenty two, twenty two into four x into x equal to seven ninety two. X को एक्स से मल्टीप्लाई किया एक्स स्क्वायर आएगा, सेवन नाइन्टी टू अपनी जगह है, ट्वेंटी टू को नीचे ले गए, फोर को नीचे ले गए, अब देखिएगा यहाँ पे जो आपका सेवन नाइन्टी टू है वो फोर से कटेगा, किससे कटेगा, फोर से, one ninety eight times twenty two नीचे आएगा, एक्स स्क्वायर इक्वल टू कितना आ गया नाइन। दोनों तरफ अपन क्या लेंगे, रूट लेंगे, दोनों तरफ क्या लेंगे अपन, रूट लेंगे। तो एक्स स्क्वायर का रूट और नाइन का रूट, एक्स स्क्वायर का रूट और किसका रूट, नाइन का रूट, ठीक है, एक्स स्क्वायर का रूट और नाइन का रूट, एक्स स्क्वायर का रूट कितना हो जाएगा एक्स, नाइन का रूट कितना हो जाएगा थ्री, एक्स स्क्वायर रूट कितना हो जाएगा एक्स, नाइन का रूट कितना हो जाएगा थ्री। तो यहाँ पे रेडियस ऑफ कोन क्या हो जाएगा, radius of cone four x, radius of cone क्या हो जाएगा फोर एक्स। तो यहाँ पे देखिएगा रेडियस यहाँ पे आर है, रेडियस क्या है यहाँ पे आर, फोर एक्स हो गया तो फोर एक्स की वैल्यू थ्री, ट्वेल्व सेंटीमीटर। आपको रेडियस ही कैलकुलेट करनी थी। क्वेश्चन नंबर टेन की बात करते हैं। The circumference of base of conical tent with height nine metre is forty four metre, find the volume of the air inside it, find the volume, ठीक है। अब देखिएगा यहाँ पे हाइट ऑफ कोन दी हुई है आपके पास, हाइट ऑफ कोन कितनी दी हुई है nine metre, height of cone कितना दिया हुआ है नाइन मीटर दिया हुआ है। Height of cone is nine metre, circumference of base of cone कितना है forty four metre, circumference of base of cone कितना है फोर्टी फोर मीटर, ये कितना है two pi r equal to forty four, two ऐसा का ऐसा है, टू ऐसा का ऐसा। इसके बाद देखिएगा पाई की वैल्यू, देखिए क्वेश्चन को थोड़ा समझेंगे। The circumference of base of cone, circumference of base of conical tent, conical tent with height, height तो है नाइन मीटर और जो सरकमफ्रेंस है वो फोर्टी फोर, तो सरकमफ्रेंस को लिखा मैंने फोर्टी फोर, सरकमफ्रेंस की value two pi r equal to forty four. यहाँ से अपन आर की वैल्यू निकालेंगे, आर की वैल्यू आएगी आपके पास सेवन मीटर, आर की वैल्यू कितनी आएगी सेवन मीटर। वॉल्यूम निकालना है तो वॉल्यूम ऑफ एयर, देखो आपको कैलकुलेट क्या करना था इसमें, volume of air inside it, volume of air inside it. तो यहाँ से वॉल्यूम कितना आ जाएगा, अगर वॉल्यूम की बात करेंगे तो देखिएगा वॉल्यूम आएगा, वॉल्यूम का फॉर्मूला क्या होता है one by three pi r square h, one by three ऐसा का ऐसा, पाई की value twenty two upon seven, R की वैल्यू, आर की value seven into seven, H की वैल्यू, एच की वैल्यू क्वेश्चन में दे रखी थी आपके पास, एच की वैल्यू देखिए इसमें कट गया है, एच की वैल्यू आएगी आपके पास, एच की वैल्यू नाइन, एच की वैल्यू कितनी है नाइन। अब देखिए यहाँ पे सोल्व करेंगे अपन, सोल्व करने के बाद क्या होगा देखिए यहाँ पे देखिए सेवन से सेवन तो कट जाएगा, ये जो नाइन था यहाँ पे देखिए नाइन था, यहाँ कितना था नाइन, ये हाइट थी ना नाइन, तो नाइन को थ्री से काटूंगा थ्री आएगा, ये सेवन यहाँ आ गया ट्वेंटी टू, सोल्व करने के बाद कितना आएगा four sixty two metre cube, वॉल्यूम निकालना था। अब देखिए क्वेश्चन नंबर इलेवन की बात करते हैं। एक conical vessel with base radius ten centimetre contain some water in it. मतलब एक कोनिकल वेसल है, कोनिकल वेसल का मतलब बेलनाकार बर्तन है, सिलेंडर सॉरी कोनिकल का मतलब कोन जैसा, देखिए ऐसा एक मान लीजिए आपके पास कोन, कोन जैसा आपके पास वेसल है, जैसे मान लीजिए ये वेसल है, ये है, इसके अंदर पानी है, ये पानी है इसके अंदर, ठीक है, इसके अंदर पानी है, उसकी रेडियस टेन, इसकी रेडियस कितनी है, इसकी रेडियस आपके पास टेन, रेडियस कितनी है टेन, और रेडियस टेन है, रेडियस टेन है, और the water level in the vessel is eighteen centimetre. जो वाटर, वाटर का लेवल है इसके अंदर एटीन सेंटीमीटर है। It's is poured into the another, another, another cylinder, another cylinder vessel with radius five centimetre, with radius five centimetre, find the water level in the cylindrical vessel. ठीक है, तो यहाँ पे देखिएगा अगर अपन बात करेंगे तो यहाँ पे रेडियस फाइव सेंटीमीटर है, रेडियस कितनी है फाइव सेंटीमीटर है, ठीक है। अब यहाँ पे दो बर्तन हैं, एक तो है देखिए, एक तो है आपके पास कौन और एक है आपके पास सिलेंडर, ठीक है। इसमें दोनों के अलग अलग रेडियस है, इसकी रेडियस बड़ी है इसलिए मैंने बड़ा आर लिखा है टेन सेंटीमीटर, ये छोटा आर होगा, इसकी रेडियस है फाइव सेंटीमीटर। इसमें जो वाटर का लेवल है वो एटीन सेंटीमीटर है, ठीक है। इसका जो वाटर का लेवल है वो अपने को निकालना है कितनी हाइट तक गया, ये अपने को कैलकुलेट करना है। इससे वाटर मैंने इसमें डाला है, जितना वाटर कोन में होगा उतना वाटर सिलेंडर में होगा, उतना वाटर किसमें होगा सिलेंडर में। क्या बात समझ आ रही है? इसका मतलब इसका जो वॉल्यूम होगा वही इसका वॉल्यूम होगा। तो क्या लिखा मैंने, देखिए radius of conical vessel, radius of conical vessel, radius of conical vessel कितना है आपके पास ten centimetre, radius of conical vessel ten centimetre, height कितनी है एटीन सेंटीमीटर, हाइट कितनी है, ये बड़ा आर है और ये बड़ा एच है, ये टेन सेंटीमीटर है और ये एटीन सेंटीमीटर है। Radius of cylindrical vessel, radius of cylindrical vessel कितनी है, यहाँ पे छोटा आर वो कितना दे रखा है फाइव सेंटीमीटर। देखिए सिलेंडर है उसकी रेडियस फाइव सेंटीमीटर है और जो कोनिकल वेसल है उसकी रेडियस है टेन सेंटीमीटर।
ठीक है, height of the water level in cylindrical vessel, मतलब जो आपका कोण था इससे जो आपने सिलेंडर में पानी डाला तो इसमें वो कौन सी हाइट तक पानी गया, कौन सी हाइट तक पानी गया, इससे आपने इसमें पानी डाला था तो कौन सी हाइट तक इस सिलेंडर के अंदर पानी जाएगा। तो देखिए अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन क्या लिखा मैंने, volume of water in conical vessel equal to volume of water in cylindrical vessel. मतलब आपका जो कोनिकल वेसल में जो पानी था उसका volume equal to equal to जो आपका सिलेंड्रिकल वेसल में जो वाटर है उसका वॉल्यूम इक्वल होगा। आपको पता है कोन, कोन का कोनिकल वेसल का मतलब कोन के बारे में बात कर रहे हैं, one by three pi R square H होता है, इसका आर बड़ा है एच भी बड़ा है, इसका आर छोटा है एच भी छोटा है, पाई से पाई कट जाएगा, one by three R square into H R square into H, ठीक है, वन बाई थ्री ऐसा का ऐसा, आर की value ten into ten, H की वैल्यू एटीन। इसके बाद देखिएगा यहाँ पे आर की वैल्यू कितनी है इसकी फाइव, फाइव इंटू एच, ये देखिए एटीन थ्री से कटेगा, सिक्स टाइम्स टेन को टेन से मल्टीप्लाई किया हंड्रेड इक्वल टू फाइव को फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे ट्वेंटी फाइव इंटू एच। अब देखिएगा hundred into six, hundred into six multiply की चीज़ डिवाइड में चली गई, हंड्रेड ट्वेंटी फाइव से कटेगा फोर आएगा, तो फोर इंटू सिक्स वो कितना हो गया ट्वेंटी फोर सेंटीमीटर। तो ये आपके पास height of the water level in cylindrical vessel is twenty four centimetre. जब एक फॉर्म को दूसरी फॉर्म में चेंज करते हैं, वॉल्यूम की बात करते हैं, कहने का मतलब आप लोग क्या कर रहे हैं, इसमें एक कोनिकल और सिलेंड्रिकल आपके पास बर्तन है, इस, इसका पानी इसमें डाल रहे हैं, जितना इसका वॉल्यूम होगा पानी का उतना ही वॉल्यूम, इसका मतलब हुआ जितना कोन का वॉल्यूम होगा उतना ही सिलेंडर का वॉल्यूम। ऐसे क्वेश्चन और भी करवाएँगे। देखिए जब एक फॉर्म को दूसरी फॉर्म में चेंज करते हैं वॉल्यूम की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है the base radius and height of a cube are seven centi twenty four cent respectively, find, find, find the slant height, lateral surface area and total surface area and volume. देखिए सब चीज़ कैलकुलेट करनी है। इसमें आपको रेडियस पता है, क्या पता है, रेडियस पता है, हाइट पता है, स्लेंट हाइट आ जाएगी रूट में H square plus R square, H का मतलब सेवन सॉरी उल्टा रख दिया, आर की वैल्यू सेवन है, एच की वैल्यू ट्वेंटी फोर है, स्क्वायर करेंगे देखिए forty nine plus five seven six हो जाएगा। इसके बाद कितना आ गया अपने पास सिक्स ट्वेंटी फाइव, रूट करेंगे तो ट्वेंटी फाइव आएगा। लेटरल सरफेस एरिया कितना आ गया, lateral surface area equal to कितना आ गया pi R L, lateral surface area pi R L. तो यहाँ पे पाई की value twenty two upon seven, R की वैल्यू सेवन, एल की वैल्यू ट्वेंटी फाइव, ठीक है। पाई की सेवन से सेवन क्या हो जाएगा, कट जाएगा, पाई आ गया बाईस इंटू पच्चीस, बाईस को पच्चीस से गुणा करो पाँच सौ पचास सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है। Total surface area of cone pi R R plus L, pi R R plus L, pi की value twenty two upon seven, pi की value twenty two upon seven, R की value seven, R plus L seven plus twenty five. यहाँ पे देखिएगा आर प्लस पाई की value twenty two upon seven, R की value seven, R seven plus twenty five, seven से सेवन कट जाएगा, ट्वेंटी टू इंटू ई कितना हो जाएगा seven plus twenty five plus seven thirty two, ये seven zero four centimetre square आएगा। ऐसे अपन वॉल्यूम निकालेंगे one by three pi R square H, वो आएगा देखिए सोल्व करने के बाद one two three two centimetre cube आएगा। तो देखिएगा वॉल्यूम आ गया, टोटल सरफेस एरिया आ गया, लेटरल सरफेस एरिया आ गया, स्लैंट हाइट आ गई। आज के लिए बस इतना ही काफ़ी है। जो भी चीज़ समझ में नहीं आती आप लोग मैसेज के थ्रू पूछ सकते हैं। Thank you.